नमस्कार दोस्तों, Moon's Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे hari chatni, जो कि पिज़्ज़ा के ऊपर लगाई जाती है और ऐसे भी किसी भी चीज़ के साथ आप खा सकते हैं। तो उसमें हमने लिया है एक कटोरी पुदीना है ये, एक कटोरी हमने धनिया लिया है, दस बारह हरी मिर्च, थोड़ी सी कटी हुई प्याज, एक टमाटर और दो दो नींबू का रस है ये, और थोड़ा सा दाल है एक छोटी कटोरी, थोड़ी सी शक हींग, ये नमक और थोड़ा सा ये हींग है, हींग पाउडर हम डालेंगे, और थोड़ी सी हमने लिया है ये शुगर, और ये है नमक, सादा नमक। तो इतनी चीज़ डाल के हम बनाते हैं hari chatni. तो चलिए अब मैं आपको इसको पीस के और दिखाती हूँ कि कितना सुंदर कलर और कितना अच्छा टेस्ट रहता है। लहसुन हम इसमें नहीं डालेंगे, आप चाहें तो लहसुन डाल सकती हैं। जार छोटा है तो मैं आधा धनिया और आधा इसमें पुदीना डाली हूँ और थोड़ा सा नमक डाल के थोड़ी सी थोड़ा पानी डाल के इसको मैं पहले पीस रही हूँ। अब मैं धनिया, बाकी धनिया, पुदीना, हरी मिर्च, लाल सफ़ेद जीरा थोड़ा सा ली हूँ आधी चम्मच, और थोड़ा सा नींबू का रस, ये सब डाल के और चार छः मिर्च डाल के इसको पहले पीस लेती हूँ। ये पीस जाए फिर दोबारा में मैं प्याज डालूँगी, मिर्ची डालूँगी और ये चना दाल डालूँगी। चना दाल भुनी हुई चना चने की दाल है जिसका छिलका निकला हुआ हमने ख़रीदा था, मिलता है बाज़ार में इसका पैकेट। तो चलिए इसको पीस के मैं फिर दिखाती हूँ। देखिए दोस्तों, अब मैं इसमें टमाटर डालूँगी और टमाटर डाल के इसको पीसूँगी और पीस के फिर आपको दिखाती हूँ। नमक टेस्ट कर लीजिए, नमक कम हो तो आप फिर डाल सकते हैं, मुझे नमक थोड़ा सा डालना पड़ेगा। देखिए दोस्तों, मैंने दो तरह की चटनी पीस ली। एक तो ये इसमें मैंने टमाटर, एक टमाटर डाल के इसमें अलग इसको बना लिया, और ये hari chatni पिज़्ज़ा, बर्गर उसके संग लगाने के लिए, या आप कुछ भी बना रहे हैं चटनी खाने के लिए, ये तो बहुत टेस्टी चटनी बनी है। तो दोनों तरह से आप प्याज डाल के, टमाटर डाल के अलग से भी बना लीजिए और एक साथ बना के भी आप रख सकते हैं। ये ये आप छः महीने फ्रीज़र में रख दीजिए, क्यूब में करके बर्फ़ वाले उसमें जमा दीजिए और एक एक क्यूब जितनी ज़रूरत हो उतना ही निकाल के बनाइए, खाइए। ये पूरा छः महीने एक साल तक चलेगी, ये चटनी ख़राब नहीं होती है। तो उम्मीद है आप इसे बनाएंगे, खाएंगे और Moon's Kitchen में आप लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, अपने अनुभव को आप मेरे चैनल में शेयर करिए। अब मिलेंगे हम अगले वीडियो में। Thank you very much.